हेलो बच्चों, welcome to the channel of CUET Wallah. Now in this channel as per my students demand, बच्चों ने बोला कि नहीं मैम हमें तो सीयूईटी के लिए बायोलॉजी की भी प्रैक्टिस करनी है, फिजिक्स मैथमेटिक्स इनकी भी प्रैक्टिस करनी है। सो, जिस तरह हमने प्रॉमिस किया था हमारे सेशन में हम बायोलॉजी लेकर आएंगे, वो हमने अपना प्रॉमिस पूरा किया है। आज से आपके बायोलॉजी के सेशन स्टार्ट होते हैं। So welcome to this batch of Safal. Yes, ये एक वो जगह है जो आपको आपके टारगेट यानी कि सीयूईटी में अच्छे मार्क्स, अच्छी परसेंटाइल दिलाने में हेल्प करेगा, एक आपको एक अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिलाने के लिए हेल्प करेगा। ठीक है, अब क्वेश्चन सबके दिमाग में आता है कि मैम हमारे पास टाइम है कम, है ना, एग्जाम आपका मई में आने वाला है, थोड़ा ही टाइम है ना, बोर्ड है, बोर्ड के बाद सीधा आपका सीयूईटी का एग्जाम है। नाउ अप्रोच कैसी होनी चाहिए? डेफिनेटली आप लोगों ने चैप्टर वन टू थ्री फोर ऐसे करके सारे चैप्टर पढ़ लिए होंगे, ठीक है। एंड <clears throat> फिर ये प्रॉब्लम ये आती है बच्चों को कि मैम सीयूईटी का अगर हम प्रीवियस ईयर देखें, जो क्वेश्चंस देखें, वो क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी हैं। I won't say they are difficult, but एक अप्रोच हमें वैसी वहां तक लेकर जानी है। तो यहाँ पे हमने भी अप्रोच अपनी बदली। क्यों? टारगेट है हमारा सीयूईटी, तो मार्क्स अच्छे लेने हैं तो अप्रोच तो बदलनी पड़ेगी, जिससे मैंने आपको सेशन में बोला था। सो, हम क्या करेंगे, टॉपिक्स पढ़ेंगे एंड उन टॉपिक्स से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस आए आपके पीवाईक्यूज में और क्या क्या पॉसिबल क्वेश्चंस आ सकते हैं, उन सब की प्रैक्टिस करेंगे। Everybody, yes, everyone is ready, everyone is excited for this session. Chhavi ma'am तो हमेशा एक्साइटेड रहती है, Chhavi ma'am is always ready for all my students. ठीक है, तो आज का सेशन आप लोगों को पता ही लग गया होगा, हम बात करेंगे आपके topic which is your assisted reproductive technology. Now assisted reproductive technology आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, सो एक प्रॉमिस मुझे अपने सारे बच्चों से चाहिए, जिस समय क्लास हो उसी समय आपके आपको क्लास अटेंड करनी है। Will you do that? Definitely you have to do this. अच्छे मार्क्स लेने हैं ना तो आना पड़ेगा, सेम टाइम पे जब क्लास होगी you have to come. Second thing is, कहीं पे कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में डाल दो, ठीक है, कि मैम यहाँ पे ये डाउट है, आपके सारे डाउट्स को मैं सॉल्व करूंगी, ठीक है, ये मैंने बोल दिया। तीसरा, आपको ये नहीं कहना कि मैम रिकॉर्डेड सेशन है हम बाद में देख लेंगे, मतलब it is there on YouTube, बाद में देख लेंगे, नहीं, I don't want कि मेरे किसी स्टूडेंट की अप्रोच होनी चाहिए। I want my student, भाई अभी क्लास है, अभी आओ देखो कितनी देर की क्लास होगी, भाई छोटे से टॉपिक को हम लेंगे, उसको हम पढ़ेंगे, उसके कॉन्सेप्ट देखेंगे, उसके क्वेश्चंस देखेंगे, that's it. कितना, आधा घंटा, फोर्टी मिनट्स, that's it. इससे ज़्यादा तो नहीं लूंगी ना मैं आपका, इतना तो आप शॉर्ट्स देखने में टाइम लगा देते हो, इतना तो आप बहुत सारी जगह जाके छोटे छोटे वीडियोस देखने में टाइम लगा देते हो, है ना, कितनी एडिक्टिव होती है। सो, यहाँ पे आप उसी चीज़ों को सोचो कि आप वो कर रहे हो और छवि मैम की आप क्लास अटेंड कर रहे हो, ठीक है? प्रॉमिस, पक्का प्रॉमिस। चलो let's start this session. This is assisted reproductive technology and I am your Chhavi ma'am, है ना, नाम तो सुना होगा। चलिए, so assisted reproductive technology, yes question आया था इससे एंड क्वेश्चन थोड़ा सा टेढ़ा था, आइए उस क्वेश्चन को देखते हैं। <coughs> आए राम, I am sorry students. चलिए, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, इसको पता क्या बोलते हैं? A R T, A R T, ठीक है। बहुत सारे, बहुत सारे मतलब millions of people they suffer from a problem जिसको हम कहते हैं इनफर्टिलिटी। क्या कहते हैं? इनफर्टिलिटी, राइट। इनफर्टिलिटी किसी में भी हो सकती है। इनफर्टिलिटी आपकी, आपके मेल में भी, फीमेल में भी हो सकती है। इनफर्टिलिटी आपकी मेल में भी हो सकती है। अब ध्यान से सुनना मेरी बातों को, ठीक है, ध्यान से। नाउ आपको पता है सबसे ज्यादा इनफर्टिलिटी जब एक कपल कहते हैं, couple they are infertile, the reason पता है क्या होता है? Majorly the male and women को हमेशा ब्लेम किया जाता है that because of her infertile infertility है। नहीं, मेजर केसेस में ये देखा गया है male is a reason behind infertility. But yes, it doesn't mean कि फीमेल में नहीं हो सकती, फीमेल में भी होती है। बहुत सारे केसेस होते हैं, आप सबने सुना है। सो, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं एंड उसकी वजह से इनफर्टिलिटी हो जाती है, ठीक है। नाउ इनफर्टिलिटी के बहुत सारे रीजंस होते हैं, के बहुत सारे रीजंस होते हैं, ठीक है। सबसे पहला रीजंस गाइस क्या होता है? सबसे पहला रीजंस हो गया आप लोगों का physical health, physical issues. That means कोई ना कोई रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो ढंग से काम नहीं कर रहा, क्लियर। दूसरी प्रॉब्लम होती है हेरिडिटी। यस, देख लो हेरिडिटी का यहाँ पे भी बहुत रोल होता है। Heredity also plays a great role. Second, कुछ भी डिसऑर्डर हो सकता है, आपका इम्यून सिस्टम का कोई डिसऑर्डर हो सकता है, इम्यून सिस्टम की कोई डिसऑर्डर हो सकता है जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी कॉज हो रही हो। Yes, possible. Fourth one, the psychological. ये देखो, आपको पता है एक हेल्थ पे, एक फिजिकल हेल्थ पे उसका सोशल एनवायरनमेंट, उसका साइकोलॉजी भी डिपेंड करता है, ठीक है। जितना तुम खुश रहने की कोशिश करोगे आपके बॉडी ऑर्गन्स उतने अच्छे से काम करेंगे। जितना हम सैड होंगे, हमारा एनवायरनमेंट अच्छा नहीं होगा, सो ऑर्गन्स पे भी डेफिनेटली वो अफेक्ट पड़ता है, ठीक है। आप लोगों को पता है ना, ये डेफिनेटली बहुत सारी गर्ल्स को पता ही होगा कि जब भी हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं ना मंथ, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, दिस हैपन्स, ठीक है। चलिए, so these are the factor and the major reason जो देखा गया है that is in the case of males. Now अब हम इनफर्टिलिटी के जो भी डिसऑर्डर्स हैं उसमें नहीं जा रहे, वो मैं किसी और सेशन में आप लोगों को पढ़ाऊंगी कि क्या-क्या मेल में होते हैं, क्या-क्या फीमेल में इनफर्टिल-, इनफर्टिलिटी के डिसऑर्डर्स होते हैं। अगर आपको वो सेशन भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में डाल देना, वो भी आपको सेशन मिल जाएगा, ठीक है। इनफर्टिलिटी, नाउ इनफर्टिलिटी मैंने बोला मेल में केसेस इसके ज़्यादा होते हैं। नाउ आप ध्यान से सुनना, <clears throat> there are various ways to treat infertility, ठीक है। ट्रीटमेंट यस पॉसिबल है, but even after, uh, continuous coitus, even after coitus for many years, if couple they are not able to produce a baby, that means they are considered infertile, ठीक है। For that देखो क्या होता है, adoption, yes this is one of the best way to have babies. इसमें क्या है, क्योंकि क्या है, आप किसी को एक लाइफ दे रहे हो, आप किसी को एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहे हो, which is itself is a very good. And अगर हम अपनी कंट्री के बारे में बात करें, ओवरऑल हालात ऐसे हैं कि उन बच्चे जो, जो बच्चे आप लोगों के अडॉप्शन सेंटर्स में हैं, they are, uh, you can say वो ऐसी, ऐसी सिचुएशंस में कई जगह रह रहे हैं कि वो अपने एक पर्टिकुलर एज तक भी नहीं पहुंचेंगे, वो मैच्योर भी नहीं होंगे। You know the environment is not good. So if that is possible definitely one has to go for it. चलिए फटाफट से सेशन को खत्म करते हैं। इनफर्टिलिटी, ठीक है, रीजन पता लग गया। उसके बाद आई हमारी assisted reproductive technology. Assisted reproductive technology is actually a वरदान for those who can not have their own babies. So in, uh, assisted reproductive technology is that technology जिसकी वजह से कपल के पास अपना बच्चा हो सकता है, they can reproduce. Clear? Couple can have their own baby. Clear? यहां तक बच्चों को क्लियर हुआ? चलिए अब आगे बढ़ते हैं ना। ये असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी गाइस दो टाइप की होती है। <clears throat> A R T. ये दो टाइप की होती है, दो कैटेगरी में हम इसको डिवाइड करते हैं। क्लियर? वन होता है which is termed as in vitro fertilization. Clear? दूसरा होता है आपका in vivo fertilization. In vivo fertilization and in vitro fertilization. Now in vitro fertilization, इसका बहुत ही क्लियर मीनिंग है that what we are going to do is we will be having a female and female को बोलेंगे नहीं हमें आपसे एग लेना है। कैसे लेंगे? हर महीने वो एक एग प्रोड्यूस करती है बट हमें उससे ज़्यादा चाहिए, तो हम क्या करेंगे, उसको ट्रीट करेंगे, ठीक है, ताकि वो मल्टीपल ओव्यूलेट करे, ताकि उसके जो फॉलिकल्स है बहुत ज़्यादा फॉलिकल्स मेच्योर करे। उनको हार्मोनल स्टेरॉइड्स इंजेक्शंस दिए जाते हैं ताकि वो मल्टीपल ओव्यूलेट करें। Maximum 40 to 50 eggs they can extract. It varies also from one person to another, right? So they are multi ovulated, right, by FSH and LH injection. <coughs> Multi-ovulated. Then what I, they are going to do is they are going for the egg retrieval. Egg retrieval. So egg will be taken out from the body. Clear? Then we'll ask the female, uh, sorry, male to give sperms. Sperms will be taken from male, right? Now what we are going to do is we'll take this egg, we'll take this sperm, and then we are going to fertilize it. And where will this fertilization happen? Fertilization will happen in lab. That means in the laboratory condition, same condition which is exactly similar to a female reproductive system that is provided, and the fertilization करवाया जाएगा उसका, ठीक है, फर्टिलाइजेशन कराया जाएगा। क्लियर? यहाँ तक क्लियर हो गया बच्चों को? नाउ ध्यान से सुनना, फर्टिलाइजेशन कराने के बाद हमारे पास क्या बनेंगे? ब्लास्टोमियर्स। ब्लास्टोमियर्स है ना, वो डिवाइड होंगे, ब्लास्टोमियर्स बनेंगे। नाउ दो कंडीशंस बोलेंगे हम, कौन कौन सी? एक up to 8 cell stage, up to 8 cell stage, Clear? Up to 8 cell stage इसको कहाँ ट्रांसफर, अगर वो ए कंडीशन है तो हम इसको कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, फिर दोबारा फीमेल में डाल देंगे, ठीक है। So up to 8 cell stage के बाद हम इसको कहाँ डाल देंगे, फेलोपियन ट्यूब में, फेलोपियन ट्यूब ऑफ फीमेल। ये वही फीमेल है, सेम डिफरेंट भी हो सकती है, ये इसके भी केसेस मैं आपको बताऊंगी। फेलोपियन ट्यूब ऑफ फीमेल में डाल दिया, वहां पे क्या होगा, इसकी डेवलपमेंट, ठीक है, and pregnancy will be there, right, clear. Now यहां पे क्या करा है बच्चों हमने, ट्रांसफर क्या किया है, ट्रांसफर। ट्रांसफर किसका किया है, up to 8 cell stage. Now इसको हम नाम देते हैं जिफ्ट। क्या नाम देते हैं, ZIFT, that is zygote intrafallopian transfer. Intrafallopian transfer, याद रहेगा ये फुल फॉर्म, क्लियर। ये प्रोसीजर कर सकते हो आप, डॉक्टर बनोगे, you can go for this procedure. Now another thing, दूसरा क्या हो सकता है बच्चों, more than 8 cell stage, more than 8 cell stage. अगर 8 सेल से ज्यादा स्टेज है तो हम इसको कहाँ ट्रांसफर करेंगे, हम फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर नहीं करेंगे। तब इसका ट्रांसफर कहाँ होगा बच्चों, <coughs> directly into the uterus. So uterus में जाके वो अपने आप को इम्प्लांट कर लेगा, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर। ये ना बिल्कुल अच्छे से ना आपके दिमाग में फिक्स हो जानी चाहिए जो टेबल मैं बना रही हूँ, ठीक है। बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड्स आ रहे हैं ना आप लोगों के, ये मत सोचना सिर्फ ये मैम ने पढ़ाया है तो सीयूटी के लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं, ये आपके बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। साइमल्टेनियसली दोनों की प्रैक्टिस हो रही है आप लोगों की यहाँ पे, ठीक है, पॉसिबल। अब हमने दो चीजों को यहाँ पे पढ़ लिया, एक हो गया आपका zygote intrafallopian transfer the ZIFT, और दूसरा हो गया IUT that is intra uterine transfer. Clear? Yes buddies, is it clear? So इसको कहते हैं in vitro fertilization. Always remember in vitro fertilization, that means this is going to happen in lab. Fertilization will happen in lab. So कहीं पे भी आपका इन विट्रो आ जाता है, that means this is in the lab, ठीक है। अब एक बहुत बड़ा मिसनॉमर है, वो ये कहते हैं कि हम बच्चे को जो डेवलप कर रहे हैं, बच्चे को डेवलप कर रहे हैं हम लैब के अंदर, है ना, यही कह रहे हैं ना हम, बच्चे को कहाँ डेवलप कर रहे हैं, लैब के अंदर। बट ऐसा नहीं होता, पूरा कहाँ बच्चा आज लैब के अंदर हमने बनाया, हमने तो डायरेक्टली उसको माँ के अंदर डाल दिया है ना। सो, इसी को हम कहते हैं, इसी को नाम दिया जाता है that it is a test tube baby. यहीं पे लिख रही हूँ, This is test tube baby, which is a misnomer. ऐसे थोड़ा ना टेस्ट ट्यूब में बच्चा बना रहे हैं, है ना, बट ठीक है, नाम दे दिया तो हमने लिख लिया, हमें भी पता होना चाहिए। क्लियर? यहां से क्या आएगा? नाउ अब एक प्रोसीजर है IVF, that means in vitro fertilization का एक बहुत अच्छा प्रोसीजर है। वो क्या प्रोसीजर है? जिन दोनों को फर्टिलाइज करने का। फर्टिलाइज पता है कैसे करते हैं? यहीं पे बताती हूँ आपको, बहुत अच्छा सा है। <clears throat> वी हैव दिस एग, क्या है ये? अंडा, एग, ठीक है। नाउ एग के अंदर हम क्या करेंगे? इंजेक्शन लगाते हैं। किसका इंजेक्शन लगाते हैं? ये स्पर्म का, ठीक है। किसका इंजेक्शन लगाते हैं? स्पर्म का। सो यहाँ पे होंगे स्पर्म, स्पर्म का एक इंजेक्शन लगाते थे। बहुत ही माइन्यूट तरीके से इसको किया जाता है, ऐसा नहीं पूरे एग के अंदर पेनिट्रेट कर देते हैं। There is a way to do this, ठीक है। डिटेल भी आपके सिलेबस में नहीं है, सिर्फ याद रखना एग का इंजेक्शन लगा देते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? इक्सी। आज <coughs> यही किया जाता है। <coughs> ICSI, what is ICSI? Intra cytoplasmic sperm injection. यहां लिख लेते हैं इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। याद रहेगा मेरे बच्चों को? ये सारी फुल फॉर्म ना बिल्कुल अपने दिमाग में जचा लो, चिपका लो, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। ZIFT, what is ZIFT, what is intra uterine transfer? बच्चे बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं intra uterine transfer, intra uterine insemination में, वो मैं आपको बताऊंगी। So this is a method. Okay guys, is it clear? अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैम किस केसेस में अगर मैं ये वाला किस केस में मैं करूंगा? आपको पता है ना आईवीएफ किस केस में किया जाएगा, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन किस केस में करोगे? Now there are various cases जिसमें आईवीएफ या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन किया जाएगा, ठीक है। चलिए, क्यों करोगे किसी का आप आईवीएफ? ऐसे थोड़ा ना धक्के का कि भी नहीं यार आपको तो आईवीएफ ही कराना है, केसेस हो गए ना उस चीज के। अब ध्यान से देखना, एग ले लिया, यहां से स्पर्म ले लिया, दोनों को आपने फर्टिलाइज करा दिया। किस केस में करोगे? उस केस में करोगे जहां पे गाइज आप लोग क्या कर रहे हो, डोनर एग, डोनर एग ले लिया आप लोगों ने, ठीक है। इसके देखो ओवरऑल सक्सेस रेट आईवीएफ का इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का ज्यादा है as compare to in vivo fertilization का। या आपने डोनर एग ले लिया है ना, या फिर अगर आपने स्पर्म ले लिया, ठीक है, और आपको चाहिए डोनर लिया है आप लोगों ने और आपको चाहिए कि भाई नहीं सक्सेस रेट ज्यादा होना चाहिए, in that case we'll go for this, ठीक है। कई केसेस में क्या होता है बच्चों, फेलोपियन ट्यूब फीमेल की ब्लॉक्ड होती है, क्या ब्लॉक होती है? फेलोपियन ट्यूब फीमेल की ब्लॉक्ड होती है। इन दैट केस ऑल्सो आप बोलोगे नहीं भाई आप तो फर्टिलाइजेशन कर ही नहीं सकते हो, आप सीधा का सीधा ये प्रोसीजर, अ, अपना लो, ठीक है। कई केसेस में स्पर्म काउंट बहुत कम होता है, you know sperm count is very less. अब वेरी लेस है, बहुत ही कम है, अब क्या करोगे? डेफिनेटली, और पेरेंट्स को चाहिए कि नहीं उनका तो खुद का बच्चा होना चाहिए। In these things you will go for the in vitro fertilization, ठीक है। क्वेश्चंस आएँगे इससे रिलेटेड, ठीक है, मैं बार बार बोल रही हूँ क्वेश्चंस आएँगे और मैं पूछूँगी भी सही, इसी सेशन के अंदर आपसे क्वेश्चन भी पूछूँगी, भाई आंसर बताओ मेरे को इस चीज का, ठीक है। Now guys is it clear? So ICSI पता होना चाहिए आपको, पता होना चाहिए जिफ्ट क्या होता है, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर क्या होता है, क्यों ये किया जाता है, ठीक है। Is it clear? Now आपने वर्ड भी सुना होगा सरोगेसी का। तो सरोगेसी में क्या होता है, जो मदर वन होती है जो एग देती है वो अलग होती है, ठीक है, और जो उसको पालती है नौ महीने तक वो अलग होती है, वो भी सरोगेसी होता है, ठीक है। सो कई बार क्या होता है फीमेल बेबी को कैरी नहीं कर सकती, ठीक है, है ना, कुछ टाइम तक फीमेल अपने, अ, मतलब प्रेगनेंसी सस्टेन नहीं कर पाती, होता है, बहुत प्रॉब्लम्स होती है, कईयों का एंडोमेट्रियम के अंदर, अ, ट्यूमर हो जाता है, बहुत सारे केसेस होते हैं, उस केस में अब फीमेल कैरी तो कर नहीं सकती है, they will go for surrogate mother. आ, कई केसेस तो आप लोगों ने सुने ही होंगे, उसमें क्या होता है फीमेल डजेंट वांट कि नहीं यार वो बेबी कैरी करे और उसकी बॉडी की शेप पूरी खराब हो जाए, बिकॉज अल्टीमेटली अब बेबी आएगा वो तीन से चार, तीन ऑलमोस्ट थ्री टू फोर के जी का बेबी होगा, उसका वाटर वेट भी होगा, बॉडी वेट गेन करे, करेगा। So in that case also people go for it, though not legal, ठीक है। चलिए इन आवर कंट्री के बारे में बात करें तो वो सेपरेट इशू है, let's not talk about it, ठीक है guys. In vitro fertilization, hope it is clear. Let's talk about ये वाले भाई साहब के बारे में बात करते हैं, which is in vivo fertilization. <clears throat> In vivo fertilization, clear? In vivo fertilization. So in vivo fertilization, that means what we are going to do is fertilization in female body, यानी कि लड़की की बॉडी के अंदर, यानी माँ की बॉडी के अंदर ही फर्टिलाइजेशन करानी, ठीक है। इसके <coughs> दो मेथड है, एक होता है गिफ्ट। नाउ फर्क है बच्चों, पहले जिफ्ट था, ये गिफ्ट है। गिफ्ट क्या होता है बच्चों? That is gamete intra fallopian ट्रांसफर। क्या कहते हैं बच्चों इसको? गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, ठीक है। नाउ ये किस केस में किया जाता है? सपोज हमारे पास फीमेल है that is unable to reproduce egg. Now मैंने कंडीशन बता दी, क्वेश्चन में पूछूँगी, रिप्रोड्यूस एग, फीमेल नहीं प्रोड्यूस कर रही, अब क्या करे भाई, है ना, अब क्या करे, कैसे करेंगे इसको एक्सेप्ट? देखो हमारा कंट्री उनकी सोच थोड़ी सी अलग है, ठीक है। हर फैमिली चाहती है उनके फैमिली का खुद का खानदान का बच्चा हो, उनको बड़ा शौक रहता है कि भाई नहीं उनके तो खुद के खानदान का बच्चा होना चाहिए। अब कई केसेस में कपल्स फंस जाते हैं, ठीक है, डेफिनेटली कि ये ऐसा इशू है जो, जो लोग किसी से डिस्कस करना नहीं चाहते। अगर female for some reason they are not able, she is not able to produce egg, in that case they will go for the donor egg. क्या लेंगे? Donor egg. एनी कोई भी फीमेल होगी, उस फीमेल को मल्टीपल ओवुलेट करेंगे, चाहे वो रिलेटिव हो चाहे वो कोई भी हो, उनको मल्टीपल ओवुलेट किया जाएगा और डोनर एग उससे कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है, डोनर एग। देन स्पर्म लिया जाएगा, किसका? फादर का, है ना, कम से कम ऐसा तो लगेगा ना उनको कि भाई पापा पे तो गया, बट फिर भी क्लोज रिलेटिव हमेशा एग कलेक्ट किया जाता है कंसीडरिंग द फीचर। ऐसा नहीं है किसी का भी, डॉक्टर ऑलवेज प्रेफर कि मैचिंग होनी चाहिए विद द ओरिजिनल मदर, ठीक है, so they always tend to go in this direction. So donor egg and sperm को फर्टिलाइज किया जाएगा, ठीक है, सॉरी डोनर एग को लिया जाएगा, ठीक है, वन सेकेंड, ठीक है, इस डोनर एग को कहाँ डाल दिया जाएगा? ट्रांसफर इनटू फेलोपियन, अब देखो फेलोपियन ट्यूब में डाल दिया जी, कहाँ डाल दिया? फेलोपियन ट्यूब में, है ना, फेलोपियन ट्यूब में डाल दिया। अब फेलोपियन ट्यूब में डालने के बाद क्या होगा? They are being told to go for the fertilization, ठीक है। इन दैट केस स्पर्म आएगा, they will be having a time limit, ठीक है, क्योंकि बिकॉज एग की एक लाइफ होती है, आप सबको पता है। In between the time female को इंजेक्शंस भी दिए जाएँगे for the maintenance of endometrium, ठीक है, सेम कंडीशन मेंटेन करी जाएगी artificially. Now sperm will come and now what will happen, there will be formation of a zygote and later on it is going to implant into the uterus. Now, now it is going to implant, that, that means it will go by itself. It's not the case that it is not going by itself, it will go by itself and it is going to, uh, implant over there, right? So this is transferred to the fallopian tube. So what we have done is we took the gamete and we have transferred into the fallopian tube. So the name is gift. Clear? Clear? You should know guys, पता होना चाहिए किस केसेस में आप गिफ्ट करोगे, कंडीशन आपको पता होनी चाहिए, क्वेश्चन हमेशा कंडीशन से आता है, ठीक है ना। ये तो हो गया फीमेल के बारे में बातें। चलिए अब सेकंड बात करते हैं। एक और होता है which is termed as IUI, और इसकी फुल फॉर्म लिख देती हूँ पहले, इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन, और इसको क्या कहते हैं, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। कई केसेस में आपको पता है, कई केसेस जब स्पर्म कलेक्ट करे जाते हैं, सो स्पर्म के चांसेस हो सकते हैं कि स्पर्म जो ज़्यादा से ज़्यादा मेजर जो स्पर्म्स हैं वो सपोज उनकी मॉर्फोलॉजी ठीक नहीं है, यस टेल ठीक नहीं है, हेड ठीक नहीं है, so in that case male से स्पर्म्स कलेक्ट करे जाएंगे, उसमें से हेल्दी स्पर्म्स को निकाले जाएंगे। That means father से, दो कंडीशंस होती है, फादर से जो भी स्पर्म कलेक्ट, सेमन कलेक्ट किया जाएगा, स्पर्म कलेक्ट किया जाएगा, उसमें से क्या लेंगे हम, healthy sperm. Healthy sperms doctor उस चीज़ को कलेक्ट करेंगे एंड उसको इंजेक्शन सॉर्ट ऑफ एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसकी मदद से कहाँ डाल दिया जाएगा, तो यूट्रस में, इनटू यूट्रस। इसका भी अराउंड 35% सक्सेस रेट होता है, ठीक है। पर्टिकुलर टाइम पे when doctor पता करेंगे कि फीमेल की रिप्रोडक्टिव साइकिल क्या है, किस टाइम पे उनका एग होगा, उसी के आसपास स्पर्म को ट्रांसफर किया जाएगा। They will see by ultrasound कि egg is ready, if egg is ready in female body के अंदर ही अगर एग जैसे ही रेडी है, इन that case ये करा जाएगा। Now second कब किया जाता है, जब हम डोनर लेते हैं, donor sperm. So in donor sperm के चक्कर में भी क्या किया जाता है, the uterus में ट्रांसफर किया जाता है। ये याद रहेगा मेरे बच्चों को, आईयूआई एंड गिफ्ट, ठीक है। दोनों में क्या हुआ, देखो क्या हुआ, स्पर्म ट्रांसफर करें, यहाँ एग ट्रांसफर किया है, सो क्या हुआ है बच्चों, दोनों का फर्टिलाइजेशन कहाँ हुआ है, लैब के अंदर फर्टिलाइजेशन हुआ, सॉरी बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन हुआ, इसीलिए नाम क्या है इनका, इन वीवो फर्टिलाइजेशन। दोनों सिचुएशंस आप लोगों को क्लियर है, ठीक है। बिल्कुल अच्छे से अपने दिमाग में लगा लेना, चिपका लेना, फेविक्विक लगा लेना, जो लगाना लगाना, बट I want कि सबको अच्छे से आता हो, ठीक है। कहीं भी प्रॉब्लम आए प्लीज बता देना, ठीक है। Now moving on to the next, अब क्वेश्चंस करें, कुछ क्वेश्चंस है ना, सिचुएशंस क्रिएट करते हैं, डॉक्टर बना देते हैं आपको आज यहीं। चलो सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन, सपोज हम यूज कर रहे हैं if female is infertile, फीमेल इनफर्टाइल है and she wants to carry baby. वो कहती है कैरी बेबी मुझे करना है, बच्चे को कैरी करना है, मतलब कैरी इन द सेंस उसको प्रेगनेंसी करनी है, प्रेगनेंसी चाहिए, बट वो इनफर्टाइल है, बट वो she wants to, but suitable environment provide कर रही है वो फर्टिलाइजेशन का, ठीक है। इस केस में which procedure are you going for, ये आपको मुझे बताना है, ठीक है। सोच लो, सोच लो, तब तक आराम से सोच लो, टेक योर टाइम, ठीक है, उनको कैरी करना है। Question number two, question number two, question number two आपका ये है, जब भी हम बात करते हैं हमें क्या करना है बच्चों, डोनर स्पर्म ले रहे हैं, डोनर स्पर्म ले रहे हैं, ठीक है, ठीक है, clear. But they want to go in vivo fertilization. कुछ लोगों के होते हैं भाई, वो कहते हैं नहीं भाई हम लोगों को तो इन वीवो फर्टिलाइजेशन चाहिए, फर्टिलाइजेशन भाई बॉडी के अंदर होना चाहिए। वो सबके अपने अपने लॉजिक होते हैं। कई लोग सोचते हैं कि नहीं यार लैब में भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, but they want in vivo fertilization only, ठीक है, बिकॉज ओवरऑल देखा जाए बजट बहुत फर्क पड़ जाता है। इक्सी करना, मल्टीपल ओवुलेट कराना और उसके बाद एम्ब्रियो को ग्रो करना लैब कंडीशन में, it's not a easy procedure, बहुत पैसा लगता है इस चीज़ में। सो, एक पॉपुलेशन का एक लेवल, लाइक यू कैन से कुछ ही लोग होते हैं जो इसको करवा पाते हैं, because it is costly if I say, ठीक है। तो उस केस में आप क्या करोगे? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। मेरे पास एक ब्लास्टोमियर है और ब्लास्टोसिस्ट है, ब्लास्टोसिस्ट है, ठीक है। You can say let's say बत्तीस सेल स्टेज का है, मैं लैब में ग्रो कर रही हूँ उसको, ठीक है। इस प्रोसीजर को अगर हमें ट्रांसफर करना है टू फीमेल बॉडी, तो कौन सा मेथड मैं यूज करूंगी, तो कौन सा मेथड मैं यूज करूंगी? थर्ड सिचुएशन क्लियर है? आप बताओगे भाई, लगाए जाओ दिमाग, कमेंट सेक्शन भर दो अपने आंसर से। Now moving on to the next question number four, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर। नाउ एक कंडीशन है, एक मेल है, मेल मेल, अभी कंडीशन देखो अलग है, ध्यान से सुनना। मेल है, मेल इज देखा गया अजूस्पर्मिया, Almost no sperm in their semen, ठीक है। वो कहते हैं कि they, that means no sperms in, अभी कंडीशन है सेवन, ठीक है, ध्यान से सुनना। नाउ बट अगर इस मेल को देखा जाए, इस मेल को देखा जाए, इसके पास सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स पूरे हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, बियर्ड है, development of body in the male way, everything is there, but वो एजोस्पर्मिया है, मतलब स्पर्म है ही नहीं सेमन के अंदर। इमेजिन करो इस सिचुएशन को, ठीक है। एंड ये पता लगा है इस बंदे की जो वास डेफरेंस है, yes this is also present, yes this is also very common, not very common but yes ऐसी सिचुएशंस देखी गई है। वास जो डेफरेंस है ना वो एब्सेंट है, यहां लिख देती हूँ बोथ, दो होती है ना vas deferens, both vas deferens absent है। इस केस में क्या करोगे? वास डेफरेंस एब्सेंट है, स्पर्म में, सेमन में स्पर्म्स नहीं है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स उसके पूरे हैं, ध्यान रखना। और वो कहते हैं कि नहीं हमें तो अपना बच्चा चाहिए, how is it possible? Vas deferens नहीं है। अब मैं इस चीज़ का आंसर मैं आपको, बिकॉज ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है तो मैं इस, इसके बारे में बताती हूँ। इस सिचुएशन में गाइस हम लोग क्या करेंगे, बिकॉज वास डेफरेंस नहीं है तो क्या करेंगे हम चेक करेंगे, बिकॉज वास डेफरेंस नहीं है, then in that case from the seminiferous tubule with the help of injection sperms will be taken out. Yes, this is also done. Now these are the testicles, so sperms will be taken out from this because vas deferens absent है यार, पाथ ही नहीं है, पाथ नहीं है। पता है कितना बड़ा कितना होता है ये बाल होता है ना, बाल के बराबर ऑलमोस्ट होता है, सो पाथ ही नहीं है, वो दोनों एब्सेंट है। डॉक्टर ने देखा भाई ये दोनों एब्सेंट है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स पूरे हैं, सो यानी कि स्पर्म डेफिनेटली होंगे but they are not travelling, so in that case sperms will be taken out from this. इसको कहते हैं टीसा, ठीक है, टीसा मेथड होता है, ये करते हैं, they are being taken out. Then in that case female से एग लेंगे, यहां से हमने स्पर्म्स ले लिए, इन दोनों को फर्टिलाइज कराएंगे लैब के अंदर, फिर जाइगोट बनेगा, जाइगोट से हम क्या बनाएंगे, एम्ब्रियो बनाएंगे। एंड नॉर्मली हम स्टूडेंट्स आईयूटी करते हैं नॉर्मली। बेटा देखो ओवरऑल क्या होता है, किसी को भी बार बार चीज़ें नहीं करानी, चीज़ें ईजी नहीं है, चीज़ें बहुत डिफिकल्ट है। सो प्रेफर किया जाता है कि सक्सेस रेट वही करे भाई जिनके पास है पैसा, definitely they will go for that. So उनको वो चाहिए होता है कि ठीक है यार, बट बच्चा they need their own kid, in that case they go for intrauterine transfer. That means अच्छे से ग्रो कर लिया उसको लैब के अंदर, देन डायरेक्टली यूट्रस में ट्रांसफर किया, ठीक है, ये दे कैन गो फॉर। अब इस केस में they can go for intrauterine insemination also, but sperm count is less, so very small number of the sperms will be there, so success rate यहाँ पे होता नहीं है। सो प्रैक्टिकल चीज़ों को देखना, इन चीज़ों को समझने की कोशिश करना, ठीक है। In that case definitely person will go for the intra uh, in vitro fertilization, not in vivo one, ठीक है। सो ये कंडीशंस हैं, ये आपको तभी समझ में आएगी जब आप अपने पेशेंट से मिलोगे। आप डॉक्टर बन रहे हो, आप अपने पेशेंट से मिल रहे हो, आप सारी कंडीशंस देखोगे, आप उसकी फाइनेंशियल कंडीशंस भी देखोगे, आप देखोगे उसकी फिजिकल कंडीशंस क्या हैं, उसके अलावा आप ये भी देखोगे कि भी व्हाट आर देयर डिमांड्स, वो क्या चाहते हैं। On that basis you will prescribe a particular method to them, ठीक है। सो ये बहुत कंडीशनल चीज़ें हैं। Now fourth one I have explained you, these three you have to explain, ठीक है। ये आंसर चाहिए फ्रॉम यू गाइस, ठीक है, ठीक है, yes, will you do that. Now इससे रिलेटेड आपके लास्ट ईयर में, लास्ट ईयर जो आपका सीयूईटी एग्जाम आया उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था। अब बताओ क्या ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे या नहीं, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है। चार क्वेश्चंस दे रही हूं मैं आपको, चार question, these are your homework that you have to do guys, ठीक है, बार बार बोल रही हूँ, these are the questions which you have to do. Four questions, I want all the four questions answer in the comment section, and comment section में I am going to tell you what is the correct option, because ऐसे ऐसे हम प्रैक्टिस करेंगे, our interaction, your and my interaction, that is important, तभी I will be able to note कि हाँ मेरा बच्चा को किस चीज़ में ज़रूरत है। अगर मुझे ये टॉपिक दोबारा कराने की जरूरत है, I will definitely do that, but these four questions answer I want from you guys. Will you do that? Yes, you have to do guys, you have to do. बनना है ना कुछ, आगे जाना है नहीं जाना, ठीक है। चलिए, so let's wind up the session here. It was so interesting to meet you guys. So many facts are also there. So everything we are going to discuss um, next session देंगे, ठीक है। नेक्स्ट सेशन में एक अलग सा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आऊँगी with questions related to it. देखो आफ्टर दिस सेशन आपके तीनों टारगेट पूरे होंगे। बोर्ड्स क्वेश्चन कितने का नंबर का आएगा, पाँच नंबर का क्वेश्चन आ सकता है इसमें से, ठीक है। आपका बोर्ड्स निकल जाएगा, आपका सीयूईटी की प्रैक्टिस वो मैं करवा रही हूँ साथ साथ। उसके अलावा जो थर्ड है आप लोगों का which is your NEET examination, उसकी भी, उसके लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। सिलेबस कहाँ से आ रहा है, यहीं से आ रहा है भाई, अलग सिलेबस नहीं है। उठा लो सीयूईटी का सिलेबस, उठा लो बोर्ड्स का सिलेबस या नीट का ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का सिलेबस, सेम है, everything is same, but your approach for CUET is different, ठीक है। इसलिए मैंने आपको कंडीशंस पढ़ाई हैं सारी, ठीक है। So let's wind up the session here, going to meet you next. Till then take care, keep studying, keep rocking, keep yourself safe in this time. Thank you so much students.